गले में चिपका चिपका सा लगता है, ऐसा लगता है कि कुछ अटका हुआ है और कई बार ऐसा लगता है कि बलगम गिर रहा है। तो आज की रेमेडी आप सभी के लिए। जिन लोगों को इस प्रकार से गले में चिपका हुआ महसूस होता है या बार बार उनके थूक बढ़ने लगता है, ऐसा लगता है कि कुछ अटका हुआ सा है, तो उसके लिए आज बहुत ही आसान रेमेडी है। इसे अगर आप करते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट एक ही बार में आराम मिलेगा। अगर आपको लंबे समय से इस प्रकार की कोई समस्या रहती है तो इस उपाय को आप लगातार दो तीन दिन तक करिए, जिससे कि आपको आराम मिलेगा। बहुत सारे लोग होते हैं जिसके कि बलगम गिरता रहता है, ऐसे लगता है कि जैसे पानी गिर रहा है अंदर। तो इस प्रकार की जो समस्या रहती है उसमें बहुत ही ज्यादा आज का नुस्खा काम करने वाला है। इसको आप करेंगे तो आपको जल्दी से आराम मिलेगा। हम हमारे वीडियो के अंदर बात करते हैं रीजन की, रेमेडी की और रिमूव की। तो चलिए बढ़ते हैं रीजन की तरफ। अगर किसी भी व्यक्ति को बहुत ज्यादा एलर्जी होती है कि कुछ ऐसा खा लिया है या फिर धूल मिट्टी की वजह से, तो ये संक्रमण होने लगता है। लेकिन कई बार मुंह की साफ सफाई से ढंग से न होने से खाना पूरा अंदर रह जाता है, जिसके कारण चिपका हुआ लगता है। कई बार टॉन्सिल पर सफेद द्रव्य जमने लगता है, जिसके कारण भी चिपका हुआ लगने लगता है। बार बार सर्दी जुकाम का संक्रमण होना या फिर इम्यूनिटी बहुत ज्यादा कमजोर रहना, इसकी वजह से भी गले के संक्रमण होते रहते हैं। गले के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, सारी की सारी रेमेडी काफी ज्यादा यूजफुल है, आप उन्हें एक बार जरूर देखें, शेयर करें ताकि किसी और के भी काम आ सके। गले के संक्रमण बहुत सारे होते हैं जिसमें चिपका हुआ जो संक्रमण होता है उससे बहुत ज्यादा व्यक्ति परेशान रहता है। ये इम्यूनिटी कमजोर होने की वजह से भी हो सकता है और आपके गले के अंदर अगर किसी प्रकार की समस्या है, जैसे कि एसिडिटी बनती है, खट्टी डकारें आती है, पानी ऊपर आ जाता है, तो भी ये समस्या लगने लगती है। लेकिन हरड़ का नाम आप सभी जानते होंगे, ये हमारे त्रिदोष अगर शरीर के अंदर पैदा होने लगते हैं तो उसको बिल्कुल सही करते हैं। अगर बलगम बहुत ज्यादा गिरता है, पानी गिरने लगता है गले के अंदर, तो हरड़ उसमें काफी यूजफुल होती है। तो आपको क्या करना है, हरड़ के ही तीन उपाय करने हैं। हरड़ बहुत ही अच्छी औषधि मानी जाती है आयुर्वेद के अंदर और अगर आप इसका उपयोग सही ढंग से कर लेते हैं तो आप देखते हैं कि आपके गले के संक्रमण नहीं होते। हरड़ कई सारी बीमारियों में बहुत ज्यादा फायदा पहुंचाती है, लेकिन यहाँ पर हम हरड़ का प्रयोग इसलिए करेंगे कि अंदर चिपका हुआ लग रहा है। अगर आपको कफ बलगम बहुत ज्यादा बनता है तो आप हरड़ का प्रयोग करेंगे। क्योंकि हम जानते हैं कि हरड़ की तासीर गर्म होती है तो इसका प्रयोग ज्यादा लंबे समय तक नहीं करना चाहिए। आपको बलगम की समस्या और सर्दी जुकाम का संक्रमण, एलर्जी बहुत ज्यादा रहती है तो हरड़ का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, इससे कोई नुकसान नहीं होता। का सबसे पहला जो उपाय होगा वह होगा हरड़ का पानी बनाकर गरारे करना। आपको क्या करना है, एक ग्लास पानी रखना है और उसके अंदर एक चम्मच हरड़ का पाउडर डाल देना है। पानी को अच्छे से बॉईल कर लेना है। फिर उसके अंदर आपको थोड़ा सा सेंधा नमक मिक्स करना है। अगर आपके पास सेंधा नमक नहीं है तो कोई सा भी नमक आप ऐड कर सकते हैं। सबसे पहले गले को डेटॉक्स करना है, साफ सफाई करनी है। तो आपको क्या करना है, उस पानी से गरारे करने हैं। जब आप उस पानी से गरारे करेंगे तो आप देखेंगे गला काफी हद तक सही होने लगा है, बलगम की जो समस्या थी उसमें आराम मिलेगा। तो पहला उपाय यही है कि गरारे करने हैं। थोड़ी सी देर रुक करके और फिर आपको हरड़ का पानी बनाकर पीना है, यानी एक कप पानी रखना है, उसके अंदर आधा छोटा चम्मच आपको हरड़ का पाउडर डालना है, चुटकी भर हल्दी पाउडर डालना है। उस पानी को फिर बॉईल होने देना है। इस पानी को बनाकर अगर आप लेते हैं तो अगर गले के अंदर टॉन्सिल है, गले के अंदर चिपका हुआ लग रहा है, कफ बलगम बहुत ज्यादा है, मुंह के अंदर छाले बन चुके हैं, टॉन्सिल पर घाव हो चुके हैं, तो हल्दी उसमें डालने से उसमें आराम मिलेगा। इस पानी को अगर आप बनाकर पीते हैं तो आपके गले के अंदर बहुत सारा संक्रमण होगा, वह खत्म होने लगेगा। कई बार ऐसा होता है कि बलगम ज्यादा होने की वजह से गले के संक्रमण के साथ में यह समस्या दिखाई देती है कि गर्दन पर छोटी-छोटी सी गठाने बनने लगती है, यानी कि ये गठाने थोड़े दिन तक बनती है और फिर वापस बिगड़ने लगती है, अपने आप सही होने लगती है और फिर बनने लगती है। क्योंकि बलगम की समस्या ज्यादा रहती है तो ये संक्रमण देखने को मिलता है। लेकिन अगर आप इस प्रकार से इस पानी को बनाकर पीते हैं तो बिल्कुल नेचुरल तरीके से जो गठाने बनने लगी है वह हल्दी का प्रयोग करने से सही होने लगती है। इसी तरह से आपको थोड़ी देर रुकना है और फिर थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच हरड़ का पाउडर लेना है और उसी के अंदर शहद को मिक्स करना है। इस मिश्रण को भी आपको लेना है, यानी तीनों उपाय हरड़ के ही है, लेकिन एक साथ करने हैं। जब आप इस तरह से तीनों रेमेडी को एक साथ अप्लाई करेंगे तो गले का जो चिपका हुआ है वह एक ही बार में साफ हो जाएगा। कितना ही बलगम बन रहा था उससे निजात मिलेगी। क्योंकि बहुत सारे लोगों को दिक्कत होती है कि खांसी आती है, थूकना पड़ता है, बलगम निकालना पड़ता है। लेकिन अगर आपको ये संक्रमण बार-बार होता है तो इस उपाय को आप कर सकते हैं। हरड़ के पाउडर से इम्यूनिटी बूस्ट होती है, कोल्ड कफ जल्दी से नहीं होता है और किसी भी प्रकार की एलर्जी होती है उससे निजात मिलती है। बहुत बार सांस की तकलीफ होने लगती है तो उससे भी निजात मिलती है। तो इस तरह से अगर आप हरड़ के पाउडर का यूज इस तरह से करते हैं, किसी भी तरह का गले का संक्रमण हो उससे आपको आराम मिलेगा। इसके साथ आपको कुछ चीजों को रिमूव भी करना है, जैसे ठंडी चीजों का सेवन नहीं करना है, खट्टी चीजों का सेवन बिल्कुल नहीं करना है और दूध दही का सेवन भी नहीं करना है, क्योंकि ये कफ बलगम को बढ़ा देते हैं। जो गले के अंदर चिपका हुआ लगता है उससे वो बिल्कुल भी सही नहीं होने देते। तो दूध और दही कुछ समय तक बंद करना है। इस तरह से इस रेमेडी को अप्लाई करने से गले के सारे संक्रमण तो सही होंगे, आपके शरीर में एनर्जी लेवल बढ़ेगा, आपके शरीर में खून की कमी होगी तो वो सही होगी और जो कब्ज और पेट की दिक्कत होती है वो भी बिल्कुल सही होने लगेगी।
एसिडिटी भी नहीं बनेगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट जानकारी के साथ में। Thank you so much.